क्या बिहार के मुख्यमंत्री नितेश कुमार जल्द ही CM पद छोड़ सकते हैं? क्या बिहार में अब BJP अपना मुख्यमंत्री बना सकती हैं? क्या नितेश कुमार राज्य सभा जाएंगे? क्या नितेश कुमार, BJP की ओर से उपराश्क पती पद के उम्मीदवार हो सकती है कुछ ऐसे ही सवाल सियासी गलियारों में तहर रहे नमस्कार मैं होशे हो पिछले कुछ दिरों से CM नितेश कुमार को लेकर काफी चर्चा हो रही है कहा जा रहा है कि भाजपा CM नितेश कुमार से समझहोता कर विहार ने BJP का मुख्यमंदरी बना सकती है और इसकी एवज में उन्हें राज्य सभास्तान सद या फिर उपराश्टपती के पद पर आसीन कर सकती है दरसल पिछले दिनों से CM नितेश कुमार विधान सभा में अपने कमरे में पत्रकारों से अनौपचारिक रूप से बात कर रहे थे इसी दोरान एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि मैं कभी राज्य सभा का सदस्य से नहीं रहा एक बार राज्य सभा सदस्य सवन्ने की इच्छा है फिर क्या था बिहार की राजनीत में भुचा ला गया जितनी मूँ उतनी बाते होने लगी कहा जाने लगा कि नितेश कुमार किसी समझोते के तहेद खुद CM पद से हट सकते हैं जब चर्चाओं का बाजार गर्ण हुआ तो खुद नितेश कुमार मेडिया के सामने आए और इसे पूरी तरह से खारिश कर दो उन्होंने कहा कि मेरी या कोई इच्छा ही नहीं है कि मैं राज्य सभा जाओ CM ने पत्रकारों से बाच्चीत के दोरान कहा कि जब मैं विधायक बनता था तो मेरी इच्छा होती थी कि मैं सांसद बन जाओ उसके बाद कई बार मैं MP बना, केंदर में मंत्री भी रहा लेकिन फिर कोई इच्छा नहीं रहे जब पूरा समीकरण हमारे पक्ष में था तब मुझे लोगों ने मुख्यमंत्री बनाया अब मेरी कोई ऐसी इच्छा नहीं है कि मैं राज्य सभा के लिए सांसद बनू यनि स्यम नितेश कुमार को लेकर जो अटकले लगाई जा रही थी जो कयास लगाई जा रहे थे उन पर विराम लग चुका है दोस्तों इस पूरे मसले पर आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले जय हिंद